Welcome to Bhaav Vibhoor channel. आज हम कुछ technicalterms और topographicalforms जो पेपर में हमारे पूछे जाते हैं ना बार बार, ये सब पढ़ेंगे। इससे एग्जाम में आपके फोर या फाइव मार्क्स के क्वेश्चंस बेसिकली क्या करते हैं, आपको टर्म दे देंगे कि बताओ भाई बेंचमार्क क्या होता है, ऐसे करके डिफाइन करने के लिए बोल देते हैं इनको, ठीक है। तो इनमें बड़ा कन्फ्यूजन होता है। मैं डायग्राम के साथ में आपको समझाऊंगा, तो ध्यान से पूरी वीडियो देखना, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। ऑल राइट, चलो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले what is benchmark. जो आपका वाइवा वगैरह होता है ना, उसमें प्रैक्टिकल में, उसमें भी ये सवाल पूछते हैं, बहुत टर्म्स पूछते हैं सीधा सीधा, ठीक है। तो सबसे पहले पूछा what is benchmark. Benchmark is a permanent, permanent mark usually cut into wall recording exact height for the future reference. मतलब क्या हुआ इसका, देखो बेंचमार्क क्या होता है। बेंचमार्क एक कट होगा, परमानेंट कट होगा, परमानेंट कट मार दिया कहाँ पे, दीवार में किसी जगह पे, कट इनटू अ वॉल, किस किस चीज़ के लिए, कि वहाँ की एग्जैक्ट हाइट जो हमें फ्यूचर में रेफरेंस, फ्यूचर के लिए यूज़ हो जाए उसमें। ये बेसिकली जो सर्वे map होते हैं हमारे, उनके अंदर पे यूज़ होता है। जैसे देखो दीवार में इस तरीके कट लग जाता है, ये दिख रहा है, ये वाला कट देखो ध्यान से, ऐसे करके एरो करके कट मार देते हैं। तो यहाँ की एक पर्टिकुलर हाइट होगी, उसे मार्क करेंगे और इस इसकी हाइट हमेशा वही रहने वाली है वो करके, ठीक है। तो ऐसे बेंच मार्क लगा देते हैं दीवार में, तो बेंच मार्क क्लियर हो गया। आगे बढ़े, अगला आता है कंटूर्स। कंटूर क्या होती हैं बेसिकली, ऐसे करके लाइन्स ही बनी होंगी map के ऊपर पे ना, जो क्या करेंगी, एक हाइट को रिप्रेजेंट करती हैं। आपने अपनी एनसी किताब में ऐसे देखा होगा, गोल गोल बना रखी है उसमें, है ना। तो ये एक पर्टिकुलर हाइट को रिप्रेजेंट करती है। जैसे सपोज करो कि यहाँ पे माउंटेन है कोई, है ना, और उस उस उसकी जो ऐसे हाइट है ना, ये सारी जो जो इक्वल हाइट होंगी उन पे, तो इससे पता चलेगा कि ये वाली थोड़ी सी नीचे है, ये वाली हाइट थोड़ी सी ऊपर होगी, यहाँ कोई चीज़ होगी, तो ऐसे करके। तो ये the line drawn on a map usually brown brown colour के ड्रॉ करते हैं यूजुअली, जो equal height above the sea level represent करती हैं। ये पॉइंट हमेशा लिखना, equal height above the sea level, जो सी लेवल से इक्वल हाइट को रिप्रेजेंट करेंगी, ठीक है। क्लियर हो गई ये बात, कंटूर लाइंस, कंटूर्स क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं। कंटूर इंटरवल। कंटूर इंटरवल क्या हुआ, जैसे मैंने आपको बताया एक लाइन ड्रॉ करी, यहाँ पे किसी हाइट की माउंटेन हुई, ये वाली हो गई, फिर ये वाली लाइन ड्रॉ करी, पता कि इसके बगल, इसके ऊपर से बताया कि इसके पीछे की तरफ एक और इससे लंबी माउंटेन हो गई, है ना। तो इनके बीच में कुछ डिफरेंस आ गया, ये कुछ गैप सा क्रिएट हो गया, इसको बोलते हैं हम contour interval. The difference between level of two adjacent contour, <clears throat> two adjacent, ये पहला ये दूसरा, साथ वाले, <clears throat> या इसको ऐसे बोल सकते हैं कि ये सपोज करो तीसरी और कंटूर लाइन ड्रॉ कर दी, तो दूसरे वाले के और तीसरे वाले के बीच में जो ये डिफरेंस आता है ना, इसको बोलते हैं कंटूर इंटरवल। क्लियर। आगे देखो कन्वेंशनल साइन, ये साइन और सिंबल होते हैं जो आ, किसी भी चीज़ को रिप्रेजेंट करने के लिए यूज़ होते हैं map पे। इसकी अलग वीडियो बनाई थी मैंने, देखी हो अगर तो, ठीक है भाई। अगला देखो डेटम और डेटम लेवल। क्या बोला मैंने, डेटम और datum level. The level from which altitudes are measured, generally measure above the sea level. देखो इसका क्या मीनिंग है, सपोज करो ये हमारी सी लेवल की हाइट है, सी लेवल समझ रहे हो, समुद्र के नीचे तल की, समुद्र तल की ये हाइट है। तो वहाँ से कोई भी हाइट अगर मेजर की जाती है, जैसे ये ज़मीन हो गई, यहाँ पे कोई पहाड़ वहाड़ हो गया, तो यहाँ से समुद्र के लेवल से जो ये हाइट मेजर करूँगा ना मैं, इसको हम बोलते हैं डेटम या datum level, the height measured from the sea level. Clear हो गया ये level from which altitude are measure. ये एल्टीट्यूड, हाइट, एल्टीट्यूड का मतलब होता है हाइट, एल्टीट्यूड का मतलब क्या होता है हाइट, जो सी लेवल से मेजर की जाती है उसको बोलते हैं डेटम या डेटम लेवल। क्लियर हो गया। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। फॉर्म लाइंस इंपॉर्टेंट नहीं है बिल्कुल भी, इसे मत पढ़ना, कोई दिक्कत नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं। ग्रिड, ग्रिड होता है जाल। मैंने ग्रिड वाली वीडियो का लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, पढ़ा रखा है ग्रिड वाला पूरा अच्छे से। ये ऐसे करके ना, जैसे आपका map होता है ना, map के ऊपर ऐसे करके जाल बनाया होता है जो, उसको बोलते हैं ग्रिड। तो ये होता है सिस्टम ऑफ स्क्वायर, स्क्वायर से बने होते हैं, रिप्रेजेंट डिस्टेंस ऑन map, ऐसे करके ये स्क्वायर से का सिस्टम्स होता है, बहुत सारे स्क्वायर होते हैं ऐसे बना रखे हैं ना इसमें, ये स्क्वायर ये स्क्वायर, तो ये जाल उसको बोलते हैं ग्रिड। अब ग्रिड लाइंस क्या हो गई, ग्रिड लाइंस जिससे ये बना है वो वाली लाइंस। अब इसको डिफाइन कैसे करेंगे, लाइंस रनिंग फ्रॉम, ये डायरेक्शन होगी आपकी नॉर्थ, ये वाली होती है साउथ, ये वाली होती है ईस्ट एंड ये वाली होती है वेस्ट, चार ही तो डायरेक्शन है। अब इसके अंदर पे जो lines running from north to south, ऐसे लिखना, the lines running from north to south and east to west parallel to each other are called grid lines. मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, ध्यान से सुनो। The lines running from north to south, east to west, parallel to each other are called grid lines. Clear? चलो आगे बढ़ते हैं। अगला आता है आपका ग्रेडियंट। ग्रेडियंट क्या होता है, ग्रेडियंट देखते हैं। <clears throat> ग्रेडियंट बिल्कुल देसी भाषा में अगर मैं आपको समझाऊं तो ग्रेडियंट होता है ढलान। क्या? ढलान। इसको बोलते हैं स्टीपनेस ऑफ अ स्लोप। जैसे ये कोई माउंटेन होगी या हिल होगी तो इसकी ये ढलान कितनी है, साइकिल चढ़ा लो ऊपर और फिर सू <laughs> वो उसकी हो जाती है ग्रेडियंट। ठीक है, तो इसकी ढलान, steepness of a slope, steepness of a slope. Clear हो गया इतना? चलो आगे देखते हैं। ट्रू नॉर्थ, <clears throat> ये नॉर्थ वॉर्थ सारा पढ़ा रखा है मैंने, बेसिकली इसकी वीडियो दे दूंगा, बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे मैं फटाफट से क्विकली बता देता हूँ ऐसी, है ना। तो, तो ट्रू नॉर्थ असली में जो जैसे हमारा अर्थ हो गया तो ये साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है, ये पोल वाली जो नॉर्थ होता है, ये ऊपर वाला नॉर्थ होता है, ये साउथ, तो ये वाला हमारा असली का जो नॉर्थ होता है उसको हम बोलते हैं ट्रू नॉर्थ। ठीक है, अगला देखिए ग्रिड नॉर्थ। ग्रिड नॉर्थ वो जो हमारी, जैसे अभी हमने ग्रिड लाइंस पढ़ी तो ये वाले जो नॉर्थ डायरेक्शन ही दिखा रहा है ऊपर की तरफ में, जो ये स्ट्रेट लाइन दिखा रहा है, ये होता है grid north, G N, grid north. Clear, ये वाला होता है। अगला देखो मैग्नेटिक नॉर्थ। मैग्नेटिक नॉर्थ वो होता है जो कंपास की निडल दिखाती है। कंपास होता है ना हमारा, क्या लिख दिया है मैंने, रुक जाओ इसे ठीक करता हूँ। कंपास, कंपास की निडल हुई इधर नॉर्थ को दिखा रही है वो, अगर उसकी निडल ऐसे करके, तो ये वाला जो नॉर्थ हो जाएगा, ये वाला हो जाता है मैग्नेटिक नॉर्थ। ये तीनों अलग अलग डायरेक्शन शो करते हैं थोड़ी थोड़ी सी। जैसे आपका ग्रिड नॉर्थ बिल्कुल सीधी लाइन शो करेगा, आपका ट्रू नॉर्थ थोड़ा सा और अलग हो जाता है ट्रू वाला, मैग्नेटिक नॉर्थ थोड़ा सा और अलग शो कर देता है मैग्नेटिक नॉर्थ। ये बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, जिसने वीडियो देखी होगी ना उसको ये क्लियर हो रहा होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मैग्नेटिक वेरिएशन, अब एंगल्स होते हैं कुछ, उनके नाम देख लो। <clears throat> जैसे मैंने ये डायग्राम बनाया ना, चलो दोबारा बना देता हूँ। यहाँ पे ये वाला नॉर्थ कौन सा बताया मैंने, ग्रिड नॉर्थ, ध्यान से देखना समझ आ जाएगा एक बार में। फिर मैंने बताया एक ये वाला, ये वाला कौन सा हुआ आपका ट्रू नॉर्थ, टी एन, समझ आ रहा है, ट्रू नॉर्थ। फिर मैंने बताया कि एक लाइन इधर से आती है, ये वाला हो जाता है आपका magnetic north, M N, magnetic north. तो मुझे बताओ इसके अंदर पे एंगल कितने बन रहे हैं, तीन एंगल बन रहे हैं। एक तो ये <clears throat> कलर चेंज कर लूँ समझ आ जाएगा जिससे, एक तो ये वाला एंगल बन गया, एक ये एंगल बन रहा है, एंड एक एंगल और बन रहा है आपका, बताओ कौन सा, ये जो पूरा है ये वाला एंगल, तीन एंगल बन रहे हैं, समझ आई इतनी बात। तो इन तीनों एंगल के कुछ कुछ नामकरण करे हुए हैं उन्होंने पढ़ाई के हिसाब से, है ना। तो तीनों के नाम है अलग अलग कुछ, अब तीनों के नाम बताता हूँ आपको कौन कौन से। अब है आपका magnetic variation, the angle between true north and magnetic north, किस किस के बीच का एंगल है, ट्रू नॉर्थ मैग्नेटिक नॉर्थ। अब ट्रू वाला कौन सा है हमारा भाई, ये रहा हमारा ट्रू नॉर्थ, यहाँ बना दूँ अलग से, ये वाली डायरेक्शन है ट्रू नॉर्थ और मैग्नेटिक नॉर्थ। अब ये मैग्नेटिक नॉर्थ आ गया, तो जो ये वाला एंगल है ये बन गया आपका मैग्नेटिक वेरिएशन। देखो जो ये वाला है, मैं क्लियर हो गया हूँ, the angle between true north and magnetic north is called magnetic variation. Clear बात। <clears throat> आगे देखते हैं angle of convergence. Angle of convergence होता है ट्रू नॉर्थ और ग्रिड नॉर्थ के बीच का angle, the angle between true north and grid north. अब कौन सा है देखो यहीं पे, <clears throat> ट्रू नॉर्थ ये रहा, ग्रिड नॉर्थ कौन सा जो बिल्कुल सीधा होता है ऐसे वाला, ये ग्रिड नॉर्थ, ये वाला एंगल देखो जो ये एंगल है, बात क्लियर। इस वाले का नाम हो जाएगा, जो ये वाला था इसका नाम है मैग्नेटिक वेरिएशन, मैग्नेटिक वेरिएशन, इस एंगल का नाम हमने रख दिया मैग्नेटिक वेरिएशन, उस वाले का एंगल रख दिया angle of convergence, angle of convergence, angle of convergence, ठीक है। Angle between true north and grid north, इन्हें बार बार रिपीट करोगे तो याद होंगे, चार बार बोलोगे जैसे तब याद होते हैं। Angle of convergence true north grid north के बीच का, angle of convergence true north और ग्रिड नॉर्थ के बीच का, बात समझ आ गई तो भी याद ही रहते हैं। लोकल वेरिएशन, अब मैंने बोला तीन एंगल के नाम है, लोकल वेरिएशन, ये एंगल हो जाएगा आपका ग्रिड नॉर्थ और मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच का, कौन सा, ये ग्रिड नॉर्थ और मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच वाला, ये बड़े वाला जो एंगल है ये वाला हो जाएगा आपका कौन सा, मैग्नेट लोकल वेरिएशन। ये बात क्लियर हुई? एक और बार देखो ध्यान से। हम्म, ये वाली लाइन होगी आपकी ट्रू नॉर्थ, टी लिख दूँ खाली इसको, ट्रू नॉर्थ। ये वाली लाइन हो गई आपकी, ध्यान समझना, अभी समझ नहीं आएगा तो कभी नहीं आएगा फिर। ये वाली कौन सी होगी आपकी, ये तो था आपका grid north, sorry sorry grid north, ये वाला था आपका ट्रू नॉर्थ, एंड इस बगल में आपका था मैग्नेटिक नॉर्थ। अब मैंने कहा कि ये तीन एंगल बना रहे हैं और इन तीनों एंगल का नाम है अलग अलग। इस वाले एंगल का नाम है मैग्नेटिक वेरिएशन, इसका नाम है एंगल ऑफ कन्वर्जेंस, जो ग्रिड के साथ में बन रहा है उसका नाम है एंगल ऑफ कन्वर्जेंस। और एक एंगल है ये जो पूरा बन रहा है इसका नाम हमने दे दिया, ये जो पूरा एंगल बन रहा है इसका नाम है लोकल वेरिएशन। साफ हो गई बात, बिल्कुल क्लियर हो गई। चलो बस बहुत अच्छे, आगे बढ़ते हैं अपना technicalterms आगे देखते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं हमारा ओरिएंटेशन और सेटिंग ऑफ अ map. देखो आपने map वाले चैप्टर में पढ़ा होगा कितनी बार सेटिंग ऑफ अ map है ना, इसकी अलग से वीडियो बनाऊंगा कैसे करते हैं map setting. Setting of a map का क्या मतलब हुआ, <clears throat> देखो जैसे हमारा ये सपोज करो ये कोई हमारा map है, कोई सा map दे दिया हमें, तो इसका कोई नॉर्थ होगी डायरेक्शन, ये तो ग्रिड नॉर्थ होती है, ऐसे होता है। इसके अंदर पे ना एक पतली सी ब्लैक कलर की लाइन होती है ऐसी, तो बहुत स्लांट सी, जो क्या होती है ट्रू नॉर्थ की तरफ जा रही होती है, ट्रू वाला जो असली वाला नॉर्थ है ना उसकी तरफ जा रही होती है। हमें क्या करना होता है, जो हमारा कंपास होता है ना <clears throat> बस उस कंपास को इसके ऊपर रख के जो कंपास वाला नॉर्थ है वो इसके नॉर्थ के अलाइन कर देना होता है। अलाइन समझ आ रहा है, उसकी उसकी डायरेक्शन में सीधाई में लगा देना होता है उसको। तो ये process of placing a map so that true north line aligns, aligns मतलब साथ में सीधी में आ जाए, with the true north on ground, जो ग्राउंड पे है, ये वाला जो map का ये वाला ब्लैक वाली लाइन है पतली सी, ये जो <clears throat> इस लाइन के साथ में अलाइन हो जाए, बिल्कुल सीधाई में आ जाए, उसको बोलते हैं map सेटिंग। क्लियर। अगला देखो रे। <clears throat> रे का क्या डेफिनेशन हुई, the line drawn from the position of observer to represent direction of a object. जैसे ये ऑब्जर्वर हो गया कोई, ये ऑब्जेक्ट हो गया कोई, ऑब्जर्वर ऐसे बना दूं समझ आ जाएगा, ये ऑब्जर्वर, तो ऑब्जर्वर से ऑब्जेक्ट की तरफ ऐसी ही लाइन ड्रॉ करी, इस लाइन को हम बोलेंगे रे। क्लियर होगी बात, ठीक है। अगला देखो रीसेक्शन। रीसेक्शन का मतलब क्या होता है, the method by which position of observer is determined by observing the bearing और drawing lines on the map. Hindi में समझो मैं बताता हूँ। रीसेक्शन, रीसेक्शन, रीसेक्शन का मतलब क्या हुआ कि आपको क्या करना है, ये जो पोजीशन है ना ऑब्जेक्ट की या ऑब्जर्वर की, वो फाइंड करनी है क्या, किस चीज़ से, बियरिंग से। इन दोनों की पोजीशन को फाइंड करना बियरिंग यूज़ करके। इतनी बात क्लियर हुई। जिसने बियरिंग पढ़ रखा होगा उसे पता चला होगा कि कैसे फाइंड कर लेते हैं हम, एंगल वेंगल बता देते हैं पूरा ना, तो उससे पोजीशन पता चल जाती है, तो उसको बोलते हैं रीसेक्शन। ठीक है। अगला देखिए स्पॉट हाइट, इंपॉर्टेंट है ये वाला, और स्टार मार्क कर दूंगा ऊपर भी अभी रिवाइज करवाते हुए ना। स्पॉट हाइट होती है आपकी, spot height are the black points on the map with a With a figure beside them indicating the exact height above the sea level of that position. Spot height क्या हुई, जैसे मैंने बताया था ये सी लेवल हो गया, ये कोई पोजीशन है, जैसे कोई हिली की हिल का टॉप हो गया, कुछ भी हो गया, तो इस सी लेवल से यहाँ तक की जो हाइट है उसको हम बोलते हैं स्पॉट हाइट। ये ब्लैक कलर का डॉट लगा देते हैं कि इस पे map के ऊपर पे ना ब्लैक कलर का डॉट सा लगा देंगे ऐसे, तो ये बता दो कि भाई ये स्पॉट हाइट है वहाँ की। इसके साइड में लिखा होगा कोई नंबर से लिखा होगा, वो हाइट हो जाती है उसकी, ठीक है। ये बात क्लियर हुई थी। आगे बढ़ते हैं। ट्रिग हाइट, ट्रिग हाइट भी स्पॉट हाइट होती है, जैसे मैंने ऊपर बताया ना अभी, ये भी होगा ऐसे करके स्पॉट हाइट तो डॉट लगा के बता दिया। इसमें क्या करते हैं, ये जैसे हिल हो गई, ये हो गया आपका सी लेवल, सी लेवल, इसमें क्या करेंगे एक ट्राइंगल सा दे देते हैं ऐसे बना के। इससे फ़ायदा हमें क्या होता है, इससे हमें ये फ़ायदा होता है कि हमें बहुत सारी चीज़ें पता चल जाती हैं उस हिल की। एक तो हाइट तो पता चली जाएगी, एक एंगल वगैरह पता चल जाएगा, एक उसकी स्लोप पता चल जाएगी। ये, ये ट्रिग्नोमेट्रिक हाइट होती है, it is the trigonometrical height of that particular area या प्लेस या spot, similar to spot height, ठीक है। अगला देखो कॉल और सैडल, कॉल और सैडल दोनों सेम चीज़ होती है, कॉल या सैडल। द नेक और the ridge of land connecting, ये topographical forms आ गई अब, हैं टोपोग्राफिकल फॉर्म, ऊपर सारी वो technicalterms थी जो map पढ़ने में हेल्प करती हैं आपकी। <clears throat> नाउ topographical forms में कोल और सैडल वेरी इंपॉर्टेंट, बार बार पूछते हैं इसको। <clears throat> ये क्या होता है, अ नेक, नेक माने गर्दन, of land connecting two mountains और हिल। फोटो देख के बताता हूँ, जैसे देखो ये एक माउंटेन हो गई कोई सी, कलर चेंज कर लो इसका, ये एक माउंटेन है कोई सी, ये दूसरी माउंटेन शुरू हो रखी है यहाँ से, तो इन दोनों की गर्दन को हम बोलते हैं सैडल या कोल। ये जो गर्दन है इनकी ना, इसको सैडल या कोल, जैसे यहाँ पे बता दिया उन्होंने कोल करके, कोल या सैडल सेम ही चीज़ होती है, बोलते हैं जो इसकी गर्दन सी बन रखी ना, इसको बोलते हैं कोल या सैडल। समझ आ गया क्या बोला मैंने, नेक और लिखा है इसको काट दो, neck of the land connecting two mountains, neck of the land connecting two mountains, clear. <clears throat> आगे बढ़ते हैं। क्रेस्ट, क्रेस्ट क्या होता है, जैसे ये माउंटेन हुई, ये माउंटेन हुई, इनका जो सबसे ऊपर वाला पार्ट हो जाता है इसको क्रेस्ट बोलते हैं। The general line of the range hill mountains which ground slopes down in opposite direction. <clears throat> Definition में क्या बोलना चाह रहा है कि ऐसी, ऐसा पॉइंट या ऐसी जनरल लाइन जहाँ से अगर तुम चढ़ जाओगे ना तो फिर परली तरफ उतरना शुरू कर दोगे। <clears throat> Slopes down in the opposite direction, ground slopes down in the opposite direction, कि अगर यहाँ पे इस, इस जगह तक चढ़ गए तो वहाँ से उल्टी डायरेक्शन में उतर जाओगे। फोटो देख के देखो क्रेस्ट, कि अगर मैं यहाँ तक चढ़ गया तो फिर इसके बाद ये तो करूँगा, उल्टी डायरेक्शन में तो उतरना है मैंने, यहाँ तक चढ़ गया तो फिर इससे परली तरफ नहीं उतरूंगा, ऐसे करके आप इसकी डेफिनेशन लिख देना highest point of the hill, ऐसे करके, तब भी आपका सही आंसर होगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जैसे क्रेस्ट यहाँ तक चढ़ गए फिर उतर जाऊँगा, फिर यहाँ चढ़े यहाँ से उतर गए, जहाँ से उतरना शुरू करा वो एरिया पूरा क्रेस्ट, समझ गए।
अगला देखिए ड्यून्स, ड्यून्स नहीं सैंड ड्यून्स सुना होगा आपने, सैंड ड्यून्स ये होता है hill, a small hill formed by sand with the wind. जैसे रेगिस्तान होता है ना तो उसमें <clears throat> तूफान उफान उड़ रहे हैं, तो वहाँ पे जैसे देखो ये हवा हुआ उड़ी, यहाँ से जाके जमा हो गई, छोटी सी हिल बन गई, इसको क्या बोलेंगे, dune, sand dune. A hill formed by sand, a hill formed by sand is called dunes. Clear. अगला देखिए डिफाइल। डिफाइल का क्या मतलब होता है आपका, एनी नेचुरल और artificial feature cause the body of the trip of contract. इससे समझ नहीं आएगा, मैं बता देता हूँ आपको डिफाइल का मतलब क्या होता है। देखो ये है आपका डिफाइल, ये एरिया होता है बेसिकली एक छोटा सा पास होता है, अ नैरो पास, जिसकी जि, जहाँ से आप जाया जा सकता है कहीं रास्ते में, जैसे यहाँ कोई रास्ता हुआ ना ऐसे, a narrow pass between the mountains. Defile क्या होता है, narrow pass between the mountains. Defile is narrow pass between the mountains, ठीक है। जैसे देखो ये, ये डिफाइल है, छोटा सा रास्ता है, जा सकते हैं यहाँ से इंसान। ये हो गया, देखो घोड़े गाड़े आ रहे हैं यहाँ से पूरा, ये डिफाइल है, छोटा सा रास्ता जहाँ से जा सकते हैं, डिफाइल। मैं क्लियर हो रहा हूँ, ठीक है। अगला देखिए एस्कार्पमेंट। एस्कार्पमेंट होता है a steep hill by the sudden drop of general level on in the ground. मतलब क्या हुआ, जैसे ये ग्राउंड था, अब कुछ ऐसा हुआ है ना, कुछ ऐसा हुआ कि जो ये वाला एरिया था ना, ये किसी वजह से नीचे धंस गया, तो यहाँ पे एक ऐसी हिल सी बन जाएगी ऐसे करके, तो उसको बोलते हैं। देखो जैसे ये पूरा ग्राउंड था, पूरा समतल होगा ये, यहाँ से क्या हुआ, ये वाला जो एरिया था पूरा, ये सारा एरिया ये धंस गया किसी तरीके से, तो ये बन गया आपका एस्कार्पमेंट। समझ आ गया, एस्कार्पमेंट, एस्कार्पमेंट, एस्कार्पमेंट। आपकी ज़मीन कहीं से धंस जाए तो उसको एस्कार्पमेंट बोलते हैं, ठीक है। जैसे देखो ये वाला एरिया था पूरा, ये समतल होगा, लेकिन ये चढ़ गया ना ऊपर, ये वाला एरिया नीचे धंस गया कहीं, ये सारा ऊंचा है। बात समझ आ रही है मेरी, ठीक है। अब देखो रेवाइन और जॉर्ज, ये भी इंपॉर्टेंट है आपके, कोई से भी पूछ लेते हैं, बेसिकली जनरल होता है टॉस <laughs> कोई से पूछ लिए। रेवाइन होती है a long deep valley worn by stream, a long deep valley, इतना याद रखना, एक लॉन्ग और डीप गहरी वैली, घाटी टाइप का जो बन जाता है। फोटो देखो, <clears throat> ये वे माउंटेन, ये माउंटेन वे, यहाँ पे घाटी सी बन गई, फिर से माउंटेन, क्या बोला, a long deep valley worn by streams, a long deep valley between mountains hills, ऐसे बात समझ आ रही है ना, तो आप लिख लोगे अपनी लैंग्वेज, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे ये घाटी सी बन गई दो माउंटेन के बीच में, ये तो मैं पानी है इसमें, ये नहीं होगी। ये देखो ये वाली भी घाटी है, मेरी बात क्लियर हो रही है, ठीक है। अगला देखो gorge, a narrow stream passage between rocky hole. अब ये जॉर्ज क्या हुआ, जॉर्ज ये होती है stream passage, stream narrow stream passage. जैसे देखो नैरो स्ट्रीम पासेज, अभी पतली सी नदी जा रही है, यहाँ बीच में से पानी दिख रहा है, वो narrow stream passage, narrow stream passage. ये जैसे देखो यहाँ पे पानी है, ये नैरो स्ट्रीम पासेज है, तो ये क्या हो जाती है जॉर्ज। अब यही कभी जीवन में यहाँ भी पानी होगा भाई, ये सूख चुका, अभी सूखने के बाद में आपका रेवाइन बन चुका है। अब इसमें अगर पानी होगा तो वो जॉर्ज हो जाता है। रेवाइन और जॉर्ज दो, दोनों क्लियर हो गई। ये ये वाला बताओ क्या होगा, रेवाइन होगा जॉर्ज होगा? आदमी जा रहे हैं, सूखा हुआ है, ये रेवाइन होगा, सूखा हुआ है तो रेवाइन, पानी है तो जॉर्ज, ठीक है। अगला देखो नॉल, नॉल मतलब होता है स्मॉल आइसोलेटेड हिल, नॉल मतलब होता है small isolated hill, very important, पूछते हैं, ठीक है, पास भी पूछते हैं, ऊपर वाले वो दोनों भी सारी इंपॉर्टेंट है, पता नहीं कोई सब जनरल आपकी किस्मत पे कौन से आपके पेपर में आ जाए, ठीक है। <clears throat> स्मॉल आइसोलेटेड हिल, जैसे देखो ये एरिया था पूरा, यहाँ पे स्मॉल आइसोलेटेड, देखो यहाँ ज़्यादा अच्छा समझ आएगा। ये पूरा ग्राउंड समतल, कुछ नहीं है ना यहाँ पे, पहाड़ पुहाड़ कुछ भी नहीं है, यहाँ पे उग गया आराम से, अकेली अकेली आइसोलेटेड मतलब होता है अकेली अकेली हिल खड़ी है। ये पूरा ग्राउंड था साफ सुथरा, कोई दिक्कत नहीं थी यहाँ पे, ये उग गया आराम से, बीच में पहाड़ सा, ये देखो पूरा ग्राउंड साफ, ये पहाड़ सा बीच में उगा हुआ है फालतू ही। ये बात क्लियर हो गई, नोल समझ आ गया। पास होता है a low passage gap between mountain ranges, a low passage gap between mountain ranges. ये भी डिफाइल के जैसा सेम सेम सा ही होता है, आपको कोई दिक्कत नहीं है इसमें भी। तो हाँ, सेम छाप देना, आंसर नंबर तो मिल जाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं। Passage between mountain range, photo दिखा देता हूँ, समझ आ जाएगा। ये पासेज, ये पास है माउंटेन रेंज के बीच में नैरो सा रास्ता है, small passage between mountain ranges, clear हो गया पास। <clears throat> अगला देखो री एंट्रेंट। री एंट्रेंट क्या होता है आपका, ये बात समझने की कोशिश करो। री एंट्रेंट आपका ना एक when a hill side curves inward, जैसे हम्म, कैसे समझाऊं इसको, जैसे दो माउंटेन्स हो गई तो ये दोनों माउंटेन्स हैं, ये गोल शेप की होंगी है ना। अब ये गोल शेप की जो आपकी माउंटेन्स हो गई, इनमें ये you colour करके ऐसे शेप सी बन रही होंगी, ऐसा लग रहा होगा ये दोनों आपस में गले मिल रही हैं या अंदर की तरफ में धंस रही हैं। तो इस इस जगह को ये जो यू शेप बना है इसका, या फिर कुछ में वी शेप बनेगा, ये वी शेप बनेगा बीच में या यू शेप बनेगा, इनको हम बोल देते हैं री एंट्रेंट। पोज करके पढ़ना। <clears throat> When a small hill side is curved inwards toward the main feature, it is called re-entrant. जैसे कि देखो ये दोनों ऐसा लग रहा है ना, ये पहली हिल है, ये दूसरी हिल है, आपस में गले मिल रही है, धंस रही है अंदर को, तो जो ये यू करके ये जो शेप बाहर से दिखाई देगी आपको, इसको बोलते हैं हम री एंट्रेंट। यहाँ देखो स्लोपी स्लोपी सा एरिया होता है ये, और समझ आएगा। री एंट्रेंट हो रखी है आपकी, जैसे ये ये उससे <clears throat> कॉन्टूर लाइन से समझा रखा है, ऐसे वी करके या वी शेप में या यू शेप में आपको दिखाई दे जाती हैं, ठीक है। ये तक क्लियर हुआ। आगे देखो सपर, वेरी इंपॉर्टेंट। सपर क्या होता है आपका, <clears throat> A projection from a side of a hill of mountain running out of the main feature. अब तिरछा बगल से हिल कैसी दिख रही है, जैसे कि ये ऐसी स्लोपी सा एरिया, प्रोजेक्शन कैसे दिख रहा है उसका, प्रोजेक्शन समझते हो, प्रो प्रोजेक्टर से इमेज फेंकते हैं ना, कैसी दिख रही है, from side of a hill, बगल में से, कोई भी हिल बगल में से कैसी दिख रही है, माउंटेन ऐसे नहीं लग रहा रनिंग माउंटेन से ये भाग रही है, है ना, उसको बोलते हैं out of the main feature, इसको बोलते हैं spur. A projection from the side of a hill और a mountain running out of the main feature. Clear हो गया इतना? ये हो जाता है। जैसे देखो ये भी लग रहा है ना भाग रही है, बगल में से देख रहे हैं अगर इसको टेढ़ा करके, ये कंटूर लाइन से समझा रखा है इन्होंने, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगले देखो वाटर शेड, वाटर शेड सुना है? वाटर पानी, शेड माने गिर रहा है कहीं से, तो वाटर शेड पानी गिरता हुआ झरना टाइप होता है ये, जैसे यहाँ से पानी गिर रहा है, इसको बोलते हैं वाटर शेड, यहाँ से गिर गया, इसको ये हो जाएगा वाटर शेड आपका, वाटर शेड हो रहा है, वाटर गिर रहा है, water flow in two direction जो भी। A ridge और land separating two drainage basin, दो ड्रेनेज बेसिन को सेपरेट करता है क्या, land of water separating two river basin. तो रिवर बेसिन सेपरेट हो रहे हैं, एक ये वाला ऊपर वाला, ये वो नीचे वाला, ये सेपरेट हो रहे हैं इससे, कहाँ से, जहाँ से पानी गिर रहा है, खत्म, बात साफ हुई। अगला देखो dead ground, very very important, बहुत बार पूछते हैं तो फेवरेट है वाइवा वालों का question. Dead ground, ground which is not visible to the observer, ground which is not visible to the observer, जो ऑब्जर्वर को दिखाई नहीं देता। मैं खड़ा हो रखा हूँ, मेरे को कोई, जैसे यहाँ मैं खड़ा हो रखा हूँ, यहाँ पे मैं खड़ा हूँ, ठीक है, यहाँ पे कैसे खड़ा हूँ मैं, क्वेश्चन मार्क बन के <laughs> कोई भी समझ लो, ठीक है, ये मैं खड़ा हो रखा हूँ, यहाँ से मैं देखूंगा देखूंगा देखूंगा, तो यहाँ पे तो गड्ढा है, इसके अंदर थोड़ी ना देख पाऊंगा, तो ये एरिया हो जाएगा डेड ग्राउंड, ये तो मुझे दिखाई नहीं, समझ आ गया। जैसे देखो अगर यहाँ कोई ऑब्जर्वर खड़ा हो रखा होगा इस कोने में कहीं पे, दूरी हो गई, बहुत दूर है ना, तो ये एरिया जैसे ये अंदर जा रखा है यू शेप में, ये तो दिखेगा ही नहीं उसे, तो ये डेड ग्राउंड हो गया। या फिर जैसे ये हुट रखा हाइट से, इसके पीछे का नहीं दिखेगा, वो भी डेड ग्राउंड होता है। जैसे ये हिल है, कितनी उबड़ खाबड़ सी है ना सारी, तो इनके पीछे का एरिया नहीं दिख रहा होगा, इनमें गड्ढे हैं वो भी नहीं दिख रहे होंगे, तो वो सारे किसमें काउंट होंगे, डेड ग्राउंड में, ground which is not visible to the observer. इतनी बात क्लियर हो गई, ठीक है। एक और देख लो, लास्ट पॉइंट देखता हूँ, spot height and relative height. Spot height क्या होता है, देखो सी लेवल से, सी लेवल से कोई भी हाइट अगर आप मेजर करते हो तो उसको बोलते थे स्पॉट हाइट। सी लेवल से ये हाइट मेजर करी कितनी, एक सौ छिहत्तर सेंटीमीटर जो भी है, ये ये बेसिकली एग्जाम्पल है खाली, है ना, इसको बोलते थे स्पॉट हाइट, जो सी लेवल से मेजर की जाती है स्पॉट हाइट। स्पॉट पॉइंट ऊपर पड़ा था याद है, स्पॉट सी लेवल से मेजर करते हैं जो, ठीक है। अब रिलेटिव हाइट, रिलेटिव मतलब कि जैसे सपोज करो मैंने बताया ये लाइन और ये लाइन, अब मैं पूछूंगा कौन सी वाली बड़ी है, तो आप बोलोगे ये, लेकिन अगर मैं एक और ड्रॉ कर दूंगा तो ये, तो ये इस ये वाली ये वाली बड़ी है इसके कंपैरिजन में, ये वाली बड़ी है इसके कंपैरिजन में। तो किसी चीज़ के कंपैरिजन में जब हम कोई चीज़ देखते हैं, किसी चीज़ के रेफरेंस में कोई चीज़ देखते हैं, तो उसको बोलते हैं रिलेटिव चीज़, रिलेटिव मोशन। किसी चीज़ के कंपैरिजन में मोशन हो रहा है कि बाइक कार से तेज़ भागती है, तो किसी चीज़ के कंपैरिजन में। अब हम रिलेटिव हाइट कैसे यूज़ करते हैं, जैसे ये तो सी लेवल हो गया हमारा, लेकिन हमें रिलेटिव हाइट निकालनी है इसकी, तो रिलेटिव हो जाता है कि यहाँ का जो ग्राउंड है ना, यहाँ का कुछ ग्राउंड होगा, ये तो सी लेवल तो नीचे होता है ना, गहरा होता है बहुत, यहाँ का जो ग्राउंड है उसके रेफरेंस में, उसके रिलेटिव यहाँ की हाइट, इस हिल की हाइट, इस हिल की हाइट कितनी है, चौंतीस सेंटीमीटर, तो वो इसकी रिलेटिव हाइट में काउंट हो जाएगा। मेरी बात क्लियर हुई? रिपीट करूँ एक बार और, सुनो ध्यान से। <clears throat> देखो सी लेवल से जो हाइट मेजर करते हैं वो वाली हो जाती है आपकी स्पॉट हाइट। स्पॉट ऊपर पढ़ा था, याद करो। सी लेवल से किसी भी उसका एल्टीट्यूड मेजर करते हैं उसको बोलते हैं स्पॉट पॉइंट। यहाँ पे एक डॉट लगा देंगे वो बड़ा सा, तो ये हो जाएगा स्पॉट पॉइंट, आपकी स्पॉट हाइट आ जाएगी। क्लियर? तो लेकिन अगर हम उस जो वहाँ की ज़मीन है, यहाँ पे खड़ा होगा ना इंसान, तो ज़मीन सी लेवल पे थोड़े ना जाके खड़ा होगा समुद्र के तल पे, तो यहाँ पे जो इंसान खड़ा होगा उसके रिलेटिव में इस ज़मीन से जो हाइट मेजर करेंगे वो हो जाती है रिलेटिव हाइट। क्लियर हो गया? ठीक है, Topographical Forms आपकी सारी मैंने कवर करवा दी। फटाफट से रिवाइज करते हैं एक बार, बहुत कंफ्यूजन होगा दिमाग में। आप वीडियो रिपीट कर लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, यहीं पड़ी है यूट्यूब पे। ठीक है, कहाँ थे कहाँ थे आके हमने technicalterms और Topographical Forms आपकी सारी क्लियर कर दी हैं। चलो फटाफट रिवाइज करते हैं, कहाँ से शुरू हुआ था, कितनी सारी पढ़ा दी मैंने, यहीं से था। हाँ, technicalterms, बेंचमार्क, <clears throat> दीवार में, फटाफट सुनो ध्यान से सुनना, दीवार में धसा हुआ एक बना देते हैं ऐसे बेंचमार्क सा उल्टा सा, जिस जिससे हमें फ्यूचर रेफरेंस में वहाँ चीज़ की हाइट पता चल जाएगी। परमानेंट मार्क होता है ये, है ना। कंटूर लाइंस, <clears throat> ऐसी ऐसी लाइन जो इक्वल हाइट को ज्वाइन करती है map के ऊपर, वो वाली लाइन होती है। कंटूर इंटरवल, जो एक कंटूर दूसरी कंटूर के बीच का जो डिफरेंस होता है, है ना, उसको बोलते हैं कंटूर इंटरवल। CONVENTIONAL SIGNS, वो वाले साइन जिससे हमें पता चलता है, साइंस और सिंबल map पे जो ड्रॉ किए जाते हैं किसी भी फिजिकल या नेचुरल ऑब्जेक्ट को दिखाने के लिए। ठीक है, डाटम और डाटम लेवल, डाटम लेवल होता है datum level height sea level से किसी चीज़ की अगर हम मेजर करते हैं तो उसको बोलते हैं डाटम लेवल। ठीक है, एल्टीट्यूड की हाइट, ये एल्टीट्यूड माने हाइट ही जो मेजर की जाती है। क्लियर। फॉर्म लाइन मैंने पढ़ाई नहीं क्योंकि बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है। ग्रिड होता है जाल आपका, ग्रिड क्या होता है, जाल। ग्रिड लाइंस होती हैं लाइंस जो जो उस जाल की लाइनें होंगी, मतलब line lines running from north to south, east to west, parallel to each other are called grid lines. Gradient, gradient हमने बताया क्या होता है, ढलान होती है या स्लोप होता है। इंग्लिश में इसको बोलते हैं स्टीपनेस ऑफ अ स्लोप, कितनी ढलान है उसकी, वो चीज़। ठीक है, अगले देखो technicalterms में हमारा ट्रू नॉर्थ, जो ट्रू नॉर्थ वो नॉर्थ होता है जो असली में अर्थ के नॉर्थ पोल और साउथ पोल से अलाइन होता है, उसको हम बोलते हैं ट्रू नॉर्थ। ग्रिड नॉर्थ वो होता है जो जाल वाला नॉर्थ होता है, जो ग्रिड, जो map का जाल है वो वाला नॉर्थ। ठीक है, मैग्नेटिक नॉर्थ होता है जो मैग्नेटिक की निडल जहाँ पॉइंट कर रही होती है, मैग्नेटिक निडल जो जो नॉर्थ दिखाएगी उसको हम बोलते हैं मैग्नेटिक नॉर्थ। उसके बाद हमने देखा मैग्नेटिक वेरिएशन, Magnetic variation, angle of convergence, local variation. Magnetic variation true north और मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच का एंगल, एंगल ऑफ कन्वर्जेंस होता है ट्रू नॉर्थ और ग्रिड नॉर्थ के बीच का एंगल, और लोकल वेरिएशन होता है इन दोनों के बीच का एंगल, किसके, मैग्नेटिक और ग्रिड के बीच का एंगल। क्लियर हो गया। अगला देखो map सेटिंग। Map सेटिंग होता है कि map का जो नॉर्थ है उसको, अ, मैग्नेट कंपास के नॉर्थ से मिला दोगे, एक साथ अलाइन कर दोगे तो वो हो जाएगा। रे होती है एक लाइन से ड्रॉ करते हैं जो ऑब्जर्वर से ऑब्जेक्ट की तरफ। रीसेक्शन होता है कि इन दोनों की पोजीशन फाइंड करना बियरिंग के थ्रू, उसको बोलते हैं रीसेक्शन। स्पॉट हाइट एक डॉट होता है, स्पॉट, स्पॉट मतलब डॉट ही ना, जो उस पर्टिकुलर एरिया की फिक्स्ड डाइट, अ, हाइट हमें बताती है, किससे, सी लेवल से। Clear. Trigonometric height spot height जैसा ही होता है, लेकिन इसमें, अ, एक ट्रायंगल से दे देते हैं, जिसकी वजह से हम उसका बेसिकली हाइट तो पता कर ही लेंगे, उसका स्लोप ऐसे एंगल वैंगल सब पता कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कोल और सैडल होता है हमारा गर्दन, किन्हीं भी दो माउंटेन जहाँ पे जुड़ रही हैं उनकी गर्दन को हम बोलते हैं कोल या सैडल, ठीक है। क्रेस्ट होता है सबसे ऊंची हाइट जहाँ से हम दूसरी तरफ कूदना शुरू कर दें, मतलब माउंटेन की सबसे ऊंचा हाइट को हम बोलते हैं क्रेस्ट। क्लियर इतनी बात। ड्यून, ड्यून होता है सैंड ड्यून्स, जैसे, अ, रेत से जो पहाड़ बन जाते हैं ये ड्यून। डिफाइल होता है आपका, अ, छोटा सा नैरो पासेज, पास भी ऐसा ही होता है, नैरो पासेज उसको बोलते हैं डिफाइल। जैसे ये डिफाइल नैरो पासेज है, यहाँ से पैदल पैदल जा रहे हैं, घोड़े जा रहे हैं, नैरो पासेज। एस्कार्पमेंट होता है आपका कि सीधा ग्राउंड था और धंस गया वो कहीं से बीच में से ना, सीधा ग्राउंड था, किसी कारणवश, किसी कारणवश भूकंप भूकंप कुछ भी आया धंस गया वो, तो जो ये, ये बन जाता है इसको बोलते हैं हम एस्कार्पमेंट। जैसे यहाँ पे भी एस्कार्पमेंट आप देख सकते हो। रेवाइन और जॉर्ज, रेवाइन और जॉर्ज दो हिल के बीच का पतला रास्ता जहाँ से पास हो सके उसको बोलते हैं, दो हि-, हिल के बीच की घाटी, दो हिल के बीच की घाटी, पतला रास्ता नहीं सॉरी, दो हिल के बीच की घाटी उसको बोलते हैं रेवाइन। अगर यहाँ पे पानी है तो उसको बोलते हैं जॉर्ज। जैसे कि यहाँ पे पानी नहीं है तो ये होगा रेवाइन, यहाँ पे पानी है रेवाइन, ये आर रेवाइन, ये भी आर रेवाइन, ये भी आपकी रेवाइन होगी, ये भी रेवाइन हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे पानी है तो ये हो जाएगा जॉर्ज, यहाँ पे पानी है जॉर्ज, ये भी वाटर है जॉर्ज, यहाँ पे पानी नहीं है ये हो जाएगा रेवाइन। मेरी बात क्लियर हो रही है। नॉल स्मॉल आइसोलेटेड हिल, पूरा अकेला मैदान है, वहाँ पे एक स्मॉल आइसोलेटेड हिल करी है, अकेली अकेली हिल खड़ी है, उसको बोलते हैं नॉल। अगला क्या था, पास। पास होता है पतला सा रास्ता माउंटेन के बीच में इधर से उधर जाने का, उसको बोलते हैं पास। री एंट्रेंट, दो माउंटेन जब गले मिल रही हों तो वो जो यू या वी शेप का स्ट्रक्चर हमें उनके बगल में से दिखता है उसको बोलते हैं री एंट्रेंट। जैसे यू या वी शेप का स्ट्रक्चर जो हमें दिख रहा है उसको बोलते हैं री एंट्रेंट, ठीक है। सपर होता है आपका <clears throat> प्रोजेक्शन, सपर होता है प्रोजेक्शन, स्लोपी लाइक, ऐसा लगता है जैसे, अ, हिल जो है वो भाग रही है, अगर हम बगल से देखते हैं ना तो उसको सपर प्रोजेक्शन हिल का, ठीक है। वाटर शेड, पानी गिर रहा है ऊपर से, वाटर शेड जो एक, अ, लैंड स्लोप को दूसरे से अलग कर देगा वो वाटर शेड हो जाएगा।
डेड ग्राउंड वो वाला ग्राउंड जो ऑब्जर्वर को दिखाई नहीं देता भाई, वो वाला ग्राउंड, जैसे ये इसके पीछे वाला ग्राउंड, ये भी डेड ग्राउंड में काउंट होगा क्योंकि ये भी ऑब्जर्वर को दिखाई नहीं देगा, उसकी तो आंखें यहीं तक देख पाएंगी ना, इसके अंदर थोड़ा ना घुस जाएगा, तो वो डेड ग्राउंड होगा, not visible to observer eye, उसके एग्जाम्पल दिखाए मैंने आपको। स्पॉट हाइट होती है, ऊपर भी पढ़ा था हमने सबसे शुरुआत में, जो हाइट हम सी लेवल से मेजर करते हैं वो वाली होती है स्पॉट हाइट, और जो हम उस पर्टिकुलर जगह के ग्राउंड से मेजर कर देते हैं वो वाली हाइट हो जाती है आपकी रिलेटिव हाइट। ये बात क्लियर हो गई। अगली वीडियो में आपको बताऊंगा सर्विस प्रोटेक्टर, इसके यूज़ कैसे, इससे एंगल कैसे नाप लेते हैं, ग्राउंड से map, map to ground, setting of a map, ये सारी चीज़ें पढ़ा दूंगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो बिल्कुल क्लियर हो गई होगी और आपका इसमें से कोई भी क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा, ठीक है। चलो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।